अखिलेश प्रताप सिंह अच्छे नेता हैं, लेकिन टीवी के नेता हैं। उन्होंने 400 गांवों में भ्रमण किया है मेरी तरह, उनसे पूछें। मैं तो पिछले पाँच साल से किया। उन्होंने उन्होंने चार चार करोड़ का, चालीस करोड़ का केंद्र बनवाया है बरपार में। उन्होंने बैतालपुर में 250 लोगों का हिंदी और भोजपुरी कॉल सेंटर बनवाया है। उन्होंने मालती यादव को अचार बनाने वाली कंपनी करवाई है। उन्होंने ऑक्सीजन प्लांट करवाया है जो भी कोविड में थे। ये सब चीज़ें बनावटी बातें हैं। इंडी अलायंस सब ऊपर ऊपर बातें करता है राहुल बाबा की तरह, टीवी वीवी में करता है, ठीक है, लेकिन मैं समझता हूँ कि आज की तारीख में एक तरफा हमारा चुनाव है। मुझे पूरा विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर जीतेगी और इंडिया अलायंस पूरे देश भर में 400 पार करेगा। जनता बहुत उत्साहित है और ये खोखले वादे नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी कभी करती है। हम लोग ठोस वादे करते हैं, गारंटी के वादे करते हैं। मोदी जी की गारंटी है।
मोदी जी ने एक एक लास्ट बात कहा कि अगर कांग्रेस आ जाती है तो महिलाओं के मंगलसूत्र तक जो है कांग्रेस के हवाले कर दिए जाएंगे। इस बात पर क्या आपकी राय है? नमस्कार, Gorakhpur Post देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ विक्की सिंह। Gorakhpur Post की चुनावी यात्रा लगातार जारी है और इस कड़ी में हम देवरिया लोकसभा क्षेत्र में मौजूद हैं। देवरिया से भाजपा के प्रत्याशी शशांक मणि त्रिपाठी हैं। इसके पहले रामपति राम त्रिपाठी थे जिनका टिकट काट के शशांक मणि त्रिपाठी को टिकट दिया गया है। और दूसरी बड़ी बात बताऊं कि अखिलेश प्रताप सिंह यहां से इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी हैं। मुकाबला किस ओर जा रहा है यही जानने के लिए अभी हम देवरिया लोकसभा क्षेत्र में मौजूद हैं। हमारे साथ शशांक मणि त्रिपाठी जी हैं, जरा जान लेते हैं क्या माहौल इस बार है। सबसे पहले तो स्वागत है आपका और ये जानना चाहते हैं कि क्या माहौल इस बार देवरिया लोकसभा क्षेत्र का है और मोदी जी ने तमाम नामों के विचार करते हुए आपका नाम सेलेक्ट किया, बहुत भरोसा आपने कहीं ना कहीं जीत लिया। 2024 के चुनाव को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहुत शानदार माहौल है। माहौल इसलिए शानदार है क्योंकि पिछले दस साल का जो ट्रैक रिकॉर्ड है मोदी जी का, वो सबके मन में है और आगे वाले 25 साल के लिए उन्होंने एक शंखनाद किया अमृतकाल का। तो जनता में उत्सुकता है कि आ, मेरे जैसे प्रत्याशी या अन्य प्रत्याशी जो हमने उतारे हैं अपने संसदीय क्षेत्र में कुछ करेंगे अगले पाँच साल में, ताकि नींव रखी जाए। और उसी के साथ साथ जो आपने बात रखी कि उनका विश्वास मैंने जीता, उसका कारण ये है कि उन्होंने मुझ में कुछ देखा और पार्लियामेंट्री बोर्ड में कुछ देखा। उसका मूलभूत जो जिसे कहते हैं आधार है, वो है कि मैंने जनता के बीच में जनता की सेवा करी है, स्वावलंबन से रोज़गार स्वरोजगार दिया है और उसी के साथ साथ जनता के बीच में भ्रमण किया है। तो मुझे लगता है यही कारण है कि उन्होंने मुझे चयनित किया। लेकिन मेरे साथ असंख्य कार्यकर्ता, असंख्य नेता लगे हुए हैं। शलभ जी मेरे साथ चल रहे हैं, अन्य लोग चल रहे हैं। जो कांवरा चला है उसमें बहुत लोग आगे बढ़ रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है विकसित भारत का रथ जो उन्होंने छोड़ा है उसको आगे ले जाने का प्रयत्न जो मैंने कर रहा हूँ वो सफल रहेगा।
अखिलेश प्रताप सिंह जी से अभी आ रहे थे तो मुलाकात हुई, उनका भी इंटरव्यू हुआ। उन्होंने कहा कि दो लाख वोटों से इस बार हम जीतने जा रहे हैं। कैसे देख रहे हैं इस चीज़ को, इस इस बयान को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, अखिलेश प्रताप सिंह अच्छे नेता हैं, लेकिन टीवी के नेता हैं।
हम्म।
उन्होंने 400 गाँवों में भ्रमण किया है मेरी तरह, उनसे पूछें। उन्होंने विकसित भारत के लिए संकल्प लिया है।
वो कहें कि छह महीने से हम देवरिया छोड़ के कहीं गए ही नहीं।
मैं तो पिछले पाँच साल से किया। उन्होंने <laughs> उन्होंने चार चार करोड़ का, चालीस करोड़ का केंद्र बनवाया है बरपार में। उन्होंने बैतालपुर में 250 लोगों का हिंदी और भोजपुरी कॉल सेंटर बनवाया है। उन्होंने मालती यादव को अचार बनाने वाली कंपनी करवाई है। उन्होंने ऑक्सीजन प्लांट करवाया है जो अभी कोविड में थे। ये सब चीज़ें बनावटी बातें हैं। इंडी अलायंस सब ऊपर ऊपर बातें करता है राहुल बाबा की तरह, टीवी वीवी में करता है। ठीक है, ऐसा नहीं कि प्रत्याशी अच्छे नहीं हैं, व्यक्तिगत रूप से मुझे कोई विरोध नहीं है, साफ सुथरे व्यक्ति हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि आज की तारीख में एक तरफा हमारा चुनाव है। मुझे पूरा विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर जीतेगी और इंडिया अलायंस पूरे देश भर में 400 पार करेगा।
एक सबसे बड़ी बात यह है कि मोदी जी 10 साल जो है जिस तरीके से कार्यकाल निभाएं अपना, उनको विकास पुरुष के तौर पे लोग देख रहे हैं। लेकिन विकास पुरुष के तौर पे जब लोग देख रहे हैं तो अभी परसों का भाषण निकल कर आता है और बाद बाद जब भी पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय चुनाव आते हैं, आम चुनाव आता है, उस दौरान मोदी जी जरूर एक बार ये कहते हुए नजर आते हैं कि भारतीय संसाधनों पर जो पहला हक है वो अल्पसंख्यकों का है। ये 2006 वाला मनमोहन सिंह का वो जो भाषण है उसका एक लाइन जरूर कोट करते हैं। कैसे देखते हैं इस चुनाव को?
नहीं, मैं ये समझता हूँ कि इस विषय पर मैं टिप्पणी नहीं करूँगा, लेकिन एक चीज़ मोदी जी ने करी है जिसके लिए मैं प्रभावित करूँ, मैं प्रभावित हूँ, उसमें यह है कि उन्होंने हमारी संस्कृति संस्कृति को आगे उजागर किया है और उसमें मैं समझता हूँ मैं बहुत प्रभावित हूँ। आपको जान के खुशी होगी कि संस्कृत सनातन और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद का एक बहुत बड़ा कार्यक्रम मैंने करवाया था जिसमें दिनेश शर्मा जी आए थे, मोदी जी प्रेरित है। कल ही शाम को हमारी एक बैठक हुई थी जिसमें विश्वकर्मा भगवान पे हमने चर्चा की। तो संस्कृति को आधार बना के अपने राष्ट्र का पुनर्जागरण करना, ये उनका मंत्र है, इसमें मैं प्रतिबद्ध हूँ। जैसे कि उदाहरण के तौर पे मेरा पहला पड़ाव जब मुझे टिकट मिला यहाँ पर आया, सौभाग्य मेरा था कि रामनवमी के दिन मैं यहाँ पर आया, सौभाग्य मेरा था कि अष्टमी के दिन मुझे टिकट मिला। उसके दिन आखिरी जो दर दर था वहाँ पर मैंने दो काम किए। मैं देवरई माता के मंदिर गया, प्रणाम किया वहाँ पर माता को, उसके बाद अपने वटवृक्ष पे गया। इस प्रकार के सांस्कृतिक राष्ट्रवाद से मैं प्रेरित हूँ। वो मोदी जी का ही उदाहरण है, जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं।
400 पार वाला नारा जो है, अब आम जनता ये बात कह रही है, जब लोगों से पूछा जाता है तो 400 पार डीजल हो जाएगा, 400 पार पेट्रोल हो जाएगा, और वो लोग सीट का बात नहीं समझ पा रहे हैं।
नहीं, देखिए, इंडिया अलायंस बहुत तगड़ी अलायंस है, इसमें राष्ट्रवाद की भावना है। हम लोग अगले 25 साल का मतलब एक नक्शा तैयार हो गया है। जनता बहुत उत्साहित है और ये खोखले वादे नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी कभी करती है। हम लोग ठोस वादे करते हैं, गारंटी के वादे करते हैं। मोदी जी की गारंटी है, वो गारंटी का आधार है 10 साल का परिश्रम। आप देखते हैं दिन रात काम करते रहते हैं मोदी जी, दिन रात उठते बैठते, मतलब हर समय वो देश के बारे में सोचते रहते हैं। हम लोग बहुत प्रभावित हैं। मेरी नई किताब आई है, उसका नाम ही मैंने रख दिया है middle of diamond India Modi. तो आइए मिलजुल के देवरिया संसदीय क्षेत्र में वही काम जो वो करना चाहते हैं उनका एक अंश भी मैं कर पाऊंगा अपने क्षेत्र में, तो उसका बहुत विकास होगा। अमृतकाल का देवरिया आगे आके आपके सामने खड़ा हो जाएगा।
मोदी जी ने एक और भाषण दिया, लास्ट सवाल, ला, लास्ट एक लास्ट सवाल, एक, एक लास्ट सवाल, एक लास्ट सवाल। मोदी जी ने एक, एक लास्ट बात कहा कि अगर कांग्रेस आ जाती है तो महिलाओं के मंगलसूत्र तक जो है कांग्रेस के हवाले कर दिए जाएंगे। इस बात पे क्या आपकी राय है?
नहीं, देखिए, मैं इसको अलग विषय से करता हूँ। जितना काम मोदी जी ने महिलाओं के लिए किया है, कुछ हद तक मैंने अपने क्षेत्र में किया है, वो अलौकिक है। मतलब महिला वोट जो बड़ा है मध्य प्रदेश में मोदी जी के लिए और यहाँ पड़ेगा, मेरे पूरा विश्वास है मेरे लिए, वो बहुत ऐतिहासिक होगा। मैंने ही जो मैं काम किया गिना देता हूँ, सत्रह लाख महिलाओं को मैंने इंटरनेट से जोड़ा करीब सात साल पहले। हर घर लक्ष्मी बाई का मैंने प्रोग्राम करवाया, मतलब हर घर लक्ष्मी बाई, मेरा मन है कि हर घर में एक लक्ष्मी बाई जो पूर्वांचल की थी, अभी बी एम जी एफ के साथ एक प्रोजेक्ट हम लोग कर रहे हैं। तो दोस्तों आइए मिलजुल के नारी शक्ति का अभिवादन करें। यहाँ भी कुछ नारियाँ मुझसे मिलने आई थी। आने वाले समय में अगर तीस प्रतिशत हम लोग, तैंतीस प्रतिशत लोग महिलाओं को लेके आएंगे तो अवश्य अपने क्षेत्र का विकास होगा।
जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमसे। तो हमारे साथ शशांक मणि त्रिपाठी जी थे और देवरिया में हम लोग मौजूद थे। जो कहा इनसे क्या इत्तेफाक रखते हैं या नहीं, अपनी प्रतिक्रिया जरूर हमसे दें। बाकी बने रहे Gorakhpur Post के साथ, मैं था आपके साथ विक्की सिंह।